दोस्तों हम सब में से सायध ही कोई होगा जो कि इंद्रधनुस या रेन्वोस को नहीं देखा होगा। हम सब इंद्रधनुस को आसमान में देखते हैं, खास करके बारिस के दिनों में। लेकिन दोस्तों क्या आपने कभी सोचा है रेनवोस बनने की पीछे की कारण क्या है ये कैसे बनता है और ये हमेशा एक आर्क के रूप में ही क्यों दिखता है कोई और शेप में क्यों नहीं दिखता है इन सब सवालों की जवाब जानने के लिए बने रहे हमारे साथ वीडिय की चैनल पर तो चलिए बीना देर्गे शुरू करते हैं दूस्तों हम सब के जानते हैं कि इंद्रधिनुस में सेवन कलर्स रहते हैं वायलेट इंडिगो ब्लू ग्रीन योलो औरेंज और रेड इन कलर्स को हम याद रखने के लिए इनकी फर्स्ट लेटर को यूज करके ट्रि फेनोमेना के ऊपर यह काम करता है तो इसका अंसर दोस्तों यह है कि यह लाइट्स की तीम फेनोमेना के ऊपर काम करता है रिफ्रेक्शन फेनोमेना टोटाल इंटरनल रिफ्लेक्शन फेनोमेना और डिसपर्सन फेनोमेना के ऊपर काम करता है दोस्तों जब लाइट एक में ट्रावल करता है तब वो थोड़ा सा बेंड हो जाता है इससे हम रिफ्रेक्शन और लाइट कहते हैं जब लैट एक बोडी में एंटर करने के बाद उस बोडी की इंटर्नल वाल में ठकराकर जिग-zag व्य में ट्रावल करता है उसे हम Track और जब एक वाइट कलर का लाइट प्रिजिम के फो पास करके सेवन कलर में स्प्रिट हो जाते हैं उसे हम डिस्पर्शन अफ लाइट कहते हैं दोस्तों इन तीन फेनोमेना की एप्लिकेशन एक साथ हमें इंद्रधनुस में दिखता है आईए समझते हैं यह मेकानिजम काम कै से करता है दोस्तों सबसे पहले जिस दिशा में हमें इंद्रधनुस दिखता है सुरज उसकी विप्रित दिशा में रहता है तो अगर हमें पूरब की आस्मान में इंद्रधनुस दिखता है तो सुरज पस्चिम में होना चाहिए तभी हमें इंद्रधनुस दिखेगा पहले सनलाइट आसमान में वाटर की ड्रोपलेटस से टकरा कर थोड़ा सा बेंड हो जाता है और स्प्लिट होकर विद्ट्योर कलर्स में ड्रोपलेटस में एंटर करता है इसे हम reflection और dispersion of light कहते हैं उसके बाद ये dispersed seven colors lights droplets की internal wall पे टकरा के एक angle पे वापस मुझती हैं इसे हम total internal reflection कहते हैं और आखिर में ये lights फिर से reflection की मदद से droplets से बाहर आते हैं और हमारी आँखों तक पहुंचता है तो इसी तरह से दोस्तों जब बहुत सारा droplets से sunlight टकराती हैं तो ये सब मिलके एक rainbow बनाती हैं और दोस्तों यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है sun rays की direction lines और जिस direction से rainbows हमें दिखता है उसके बीच का angle लगबक 42 degree रहता है अब आते हैं दूसरे सवाल पे यह हमें हमेशा एक आर्क के shape में क्यों दिखता है कोई और shape में क्यों नहीं दिखता है क्योंकि यह actual में circular होते हैं shape में हमें बस इसका आधा पार दिखता है इसका reason यह है यहाँ पे हम imagine करते हैं circular rainbow को एक cone का base मानती है और हमारी आखों को उस cone का tip मानते हैं यहाँ पे हमें नजर करना पड़ेगा कि यह जो 42 degrees का angle है यह एक direction से नहीं आता है बलकि यह सब तरफ से आ रहा है उस cone के base से हर points में 42 degrees angle हम बन रहा है और यह circle जैसा बनता है पर हमें इसका सिर्फ अपर पार्ट ही दिखता है bottom part ground के नजदीक आने से नहीं बन पाता है और पूरा का पूरा circular rainbow हमी mountain की टॉप में दिखेगा और हम एरो प्लैन में हो तब ही हमें देख सकता है दूस्तो rainbow's actual में exist ही नहीं कहते है बस यह एक light आई फेनोमेना है जिसे water droplets जिसे हम छोटी सी प्रिजम भी कह सेकते हैं sun की lights से बनाते हैं और यह हमारी एक specific location पे ही लिख अगर location change होता है या angle change होता है तो rainbow हमें नहीं दिखेगा दूस्तों आसा करता हूं इस वीडियो से आपको rainbow's की formation के बारे में कुछ जानकारी जरूर मिला होगा दूस्तों वीडियो आपको कैसा लेगा प्लीज हमें comment box में जरूर comment किजिएगा वीडियो को like जरूर किजिएग झाल